केवल भावना भाने मात्र से भी मोक्ष की प्राप्ति संभव है और कुछ हो या न हो, भावना तो व्यक्ति भा ही सकता है। तो जानते हैं मुख्य भावनाएं जिनको भाने मात्र से व्यक्ति संसार में रहते हुए भी संसार से पार जा सकता है। सबसे पहले जानते हैं कि भावना क्या होती है। तो बार बार शुभ विचारों से आत्मा को भावित करना भावना है। भावना बारह प्रकार की होती है। सबसे पहली भावना है अनित्य भावना, यानी संसार के सभी पौद्गलिक पदार्थ अनित्य है, कोई भी वस्तु शाश्वत नहीं है। यहाँ की सारी ही वस्तुएं नश्वर है, परिवर्तनशील है, उत्पन्न होती है, नष्ट हो जाती है। ये शरीर, इंद्रियां, यौवन, आरोग्य, धन समृद्धि, पद प्रतिष्ठा, विषय सुख और जीवन सब कुछ अनित्य है, टेम्पररी है। जगत में सभी पदार्थ काल क्रम में परिवर्तन होते रहते हैं। संसार का जो स्वरूप प्रातःकाल था वो मध्याह्न काल में नहीं रहता और जो मध्याह्न काल में रहता है वो शाम में नहीं रहता। सभी संबंध या संयोग का वियोग निश्चित है। आत्मा के अतिरिक्त इस संसार में कोई भी पदार्थ नित्य नहीं है। बार बार इस प्रकार का चिंतन करना ही अनित्य भावना है। दूसरी भावना है अशरण भावना। अशरण भावना में ये विचार किया जाता है कि इस संसार में हमारी आत्मा का रक्षक या उसे शरण प्रदान करने वाला कोई नहीं है। रोग, आपत्ति, संकट या मृत्यु आने पर संसार का कोई भी भौतिक साधन या सगे संबंधी, स्वजन, परिजन हमें उन दुखों या विपत्तियों से बचा नहीं सकते। तीसरी भावना है संसार भावना। इस संसार में जीव अनादिकाल से जन्म और मरण के तरह तरह के दुखों को सहन कर रहा है। कर्म के कारण आत्मा का एक जीवन से दूसरे जीवन को प्राप्त करने का नाम संसार है। जब तक आत्मा के साथ कर्म है तब तक उसे संसार में परिभ्रमण करना ही पड़ता है। शुभ अशुभ कर्मों के अनुसार नरक, तिर्यंच, मनुष्य और देव, इन चार गतियों में व्याप्त इस संसार में परिभ्रमण करता हुआ जीव तरह तरह के दुखों को भोगता है। तिर्यंच गति में क्षुधा, तृष्णा, मारपीट आदि की पीड़ा और नरक गति में क्षेत्रजन्य या परमाधामी देवों द्वारा या परस्पर कृत वेदनाएं सहनी पड़ती है। मनुष्य गति में जन्म, जरा, मृत्यु की वेदना से गुजरना पड़ता है तो देवगति में अल्पता, अधिकता के कारण ईर्ष्या, दुख, द्वेष की आग में जीव झुलसता है। एक भी गति में पूर्णतया सुख नहीं है। इस तरह संसार के दुखमय स्वरूप का चिंतन करना संसार भावना है। चौथी भावना है एकत्व भावना, यानी आत्मा के अकेलेपन का चिंतन करना एकत्व भावना है। संसार में प्रत्येक जीव अकेला ही जन्म लेता है और अकेला ही मरण को प्राप्त करता है। उसके साथ कोई भी स्वजन परिजन नहीं होता है।
जीव अपने स्वयं के कर्मों का कर्ता और भोक्ता है। संसार में भ्रमवश तन, धन, स्नेही, स्वजन, परजन को अपना साथी मानता है, लेकिन एक समय में वे उसे छोड़कर चले जाते हैं। ऐसा चिंतन करना एकत्व भावना है। पांचवी भावना है अन्यत्व भावना, यानी ये जो शरीर मैंने धारण कर रखा है वो मेरा नहीं है। फिर घर, परिवार, कुटुंब, जाति, धन, वैभव आदि मेरे कैसे हो सकते हैं? जब शरीर ही मेरा नहीं है तो बाकी के लोग कहाँ से मेरे होंगे? मैं अन्य हूँ और ये सब मुझसे भिन्न है, अलग है। शरीर आदि तो जड़ है, नाशवान है, अस्थिर है, क्षण भंगुर है। मैं तो आत्मा हूँ, चेतन हूँ, शाश्वत हूँ। शरीर आदि में मोह आसक्ति रखना हितकारी नहीं है। जिस प्रकार तिल से तेल और खली, धान से छिलका और बीज, फलों से गुठली और रस अलग हो जाते हैं, इसी प्रकार ये शरीर और आत्मा भिन्न भिन्न है। छठी भावना है असूची भावना। इसमें ये भावना की जाती है कि ये शरीर असूचिमय है, यानी शरीर रक्त, मांस, मज्जा, मल, मूत्र आदि घृणित पदार्थों से बना हुआ पिंड है। माता के गर्भ में असूची पदार्थों के आहार द्वारा इस शरीर की वृद्धि हुई है। उत्तम स्वादिष्ट और रसीले पदार्थों का आहार भी इस शरीर में जाकर असूचिमय मल के रूप में परिणत हो जाता है। इस देह को चाहे जितने सुगंधित पदार्थों से युक्त जल से स्नान कराया जाए, इस पर चंदन, केसर आदि उत्तम से उत्तम पदार्थों का लेप किया जाए, फिर भी सभी द्रव्य दुर्गंध रूप में रूपांतरित हो जाते हैं। इस प्रकार की शरीर की असूचितामय का चिंतन करना असूचि भावना है। सातवीं भावना है आश्रव भावना। मन, वचन और काया के जो शुभ या अशुभ व्यापार द्वारा जीव शुभ अशुभ कर्म ग्रहण करता है उसे आश्रव कहते हैं। आत्मा में मिथ्यात्व, अविरति, प्रमाद, कषाय, योग रूप आश्रव के द्वारा निरंतर नए नए कर्मों का आगमन होता रहता है। इसी कर्म बंध के कारण आत्मा के जन्म और मरण का चक्र चलता रहता है। इस प्रकार का चिंतन करना आश्रव भावना है। आठवीं भावना है संवर भावना। संवर भावना में आश्रव द्वारों को बंद करने के और सम्यक्त्व और व्रत आदि साधनों और उपायों पर चिंतन और मनन किया जाता है। नवी भावना है निर्जरा भावना, यानी बद्ध कर्मों को नष्ट करने के फलस्वरूप कारण और उपाय आदि का चिंतन करना निर्जरा भावना है। निर्जरा का अर्थ है जर्जरित करना या पूर्वबद्ध कर्मों का धीरे धीरे क्षय करना। आत्मा के लिए वही निर्जरा उपयोगी है जो संवर पूर्वक की जाती है। वही निर्जरा आत्मा को कर्मों से मुक्त कर सकती है, जिस निर्जरा के साथ नए कर्मों का बंध नहीं होता। ऐसी निर्जरा तप आदि के द्वारा होती है। तप करते हुए परिसह और उपसर्ग आने पर दुख की अनुभूति नहीं होती है, बल्कि आनंद की अनुभूति होती है। जीव उसे ज्ञान पूर्वक समभाव के साथ सहता है और कसायों पर विजय प्राप्त करता है। दसवीं भावना है लोक भावना, यानी जिस भावना में लोक के यथार्थ स्वरूप, उसकी रचना, आकृति आदि पर चिंतन मनन किया जाता है, वो लोक भावना है। इस भावना में ऊर्ध्वलोक, मध्यलोक, तिरछालोक, इनकी स्थिति और उसमें निहित सर्व पदार्थों के स्व पर का उपयोग पूर्वक विचार और चिंतन किया जाता है। ऊर्ध्वलोक में देव विमान, मध्यलोक में असंख्यात द्वीप और समुद्र, तो अधोलोक में सात नरक भूमियाँ है। लोक अनादि अनंत और छह द्रव्यों का समूह है। इन द्रव्यों के स्वरूप और परस्पर संबंधों के विषय में चिंतन मनन करना लोक भावना है। ऐसे चिंतन से लोक के शाश्वत और अशाश्वत होने या लोक किस पर टिका है, इस तरह की मिथ्या धारणाएं नष्ट होती है। ग्यारहवीं भावना है बोधि दुर्लभ भावना, यानी चौरासी लाख योनियों और चार गतियों में भ्रमणशील मनुष्यों को उत्तम कुल प्राप्त हो और उसमें भी आत्मबोध सम्यक्त्व मिले, ये अत्यंत दुर्लभ है। मानव भव, धर्म श्रवण, धर्म श्रद्धा और धर्म का आचरण अत्यंत ही दुर्लभ है। पुण्य के उदय से ऐसी स्थिति प्राप्त हुई है तो इस सम्यक मार्ग की ओर क्यों न आगे बढ़ा जाए, इस तरह का चिंतन करना बोधि दुर्लभ भावना है। संसार में मनुष्य पर्याय ही एक ऐसा पर्याय है जिसमें धर्म को धारण करके सम्यक संयम तप आदि का आचरण करके कर्म बंध से मुक्त हुआ जा सकता है या मोक्ष को प्राप्त किया जा सकता है। बारहवीं भावना है धर्म भावना, यानी जिस भावना में धर्म और तत्व का चिंतन किया जाता है वो भावना धर्म भावना है। संसार में प्रत्येक वस्तु की प्राप्ति सुलभ सुलभ है, परंतु धर्म के साधक, स्थापक, उपदेशक, अरिहंत प्रभु या अरिहंत तीर्थंकरों की प्राप्ति अत्यंत या महादुर्लभ है। इसमें मनुष्य ऐसा चिंतन करता है कि ये मेरा भाग्य है कि मुझे तीर्थंकरों द्वारा बताया गया सर्वगुण संपन्न धर्म मिला है। ये धर्म प्राणी मात्र का कल्याण करने में सक्षम है। जब मनुष्य पर विपत्ति, रोग, मुसीबत, शोक, भय आदि की आंधियाँ उमड़ती हैं तब शांति, धैर्य और समत्व द्वारा आत्म स्वभाव में स्थिर रखने वाला एकमात्र धर्म ही है। तो इस तरह धर्म की शरण को ही उत्तम शरण कहा गया है। संसार में एकमात्र धर्म ही शरण है। जन्म, जरा, मृत्यु के प्रवाह के वेग में डूबते हुए प्राणियों के लिए धर्म दीप ही उत्तम स्थान और शरण रूप है। इसके अतिरिक्त अन्य कोई भी रक्षक नहीं है। तो ये थी बारह भावनाओं से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आप कौन सी भावना का प्रयोग करते हैं कमेंट में बताएँ। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।